तो गाइस यार एक नॉर्मल minecraft वर्ल्ड के अंदर होते हैं छह करोड़ से भी ज्यादा ब्लॉक्स, और ऐसे वर्ल्ड के अंदर स्ट्रक्चर्स जैसे कि हाउस, बिल्डिंग्स, फार्म्स, स्टेच्यूज और भी काफी सारे स्ट्रक्चर्स बनाना काफी ज्यादा इजी हो जाता है। लेकिन सोच करके देखो, अगर आप एक ऐसे वर्ल्ड के अंदर स्पॉन हो जाओ जहां पर माइन करने के लिए सिर्फ और सिर्फ एक ही ब्लॉक हो, तो क्या ऐसे वर्ल्ड के अंदर सर्वाइव करने के बाद ये सारी चीजें बनाना पॉसिबल हो पाएगा?
I don't know.
बस भाई यही तो चीज देखेंगे ये सीरीज के अंदर, जिसका नाम होने वाला है one block series. और इस सीरीज को मैं खेलने वाला हूँ HARDCORE मोड के अंदर। तो या अगर एक छोटी सी मिस्टेक मैं करता हूँ तो खत्म, टाटा, गुड बाय और गया, सब कुछ एक ही झटके में कंप्लीट हो जाएगा। तो चलो आओ यार, ज्यादा देरी ना करते हुए वीडियो की शुरुआत करते हैं। तो गाइस यार फाइनली मैं स्पॉन हो चुका था oneblock के ऊपर एंड हमारी जर्नी की यहाँ से शुरुआत भी हो चुकी है। तो ये हमने तोड़ा हमारा पहला ब्लॉक, जो कि है एक का डर्ट का ब्लॉक, एंड इसके बाद एक और डर्ट का ब्लॉक, एक और डर्ट का ब्लॉक, एंड ऐसे करते करते भाई हमको काफी सारे और भी ब्लॉक्स मिलने वाले हैं। अब जिनको नहीं पता है कि minecraft के अंदर oneblock का क्या कॉन्सेप्ट होता है, मैं आप सभी लोगों को भाई एक ईजी वे में इसको समझा देता हूँ। minecraft के अंदर oneblock एक ऐसा वर्ल्ड है जहां पर हमको एक ही ब्लॉक तोड़ने के बाद minecraft के डर्ट के ब्लॉक से लेकर के minecraft के एंशिएंट डेब्रिस तक के ब्लॉक आसानी से मिल सकते हैं। I hope कि आप सभी लोगों को ये चीज समझ में आ गई होगी। और अभी फिलहाल गाइस यार हमारा एक ही इसके अंदर मोटिव रहने वाला है कि अपने बेस को जल्द से जल्द भाई बहुत ही ज्यादा बड़ा करना।
तो करना।
ओके। और गाइस यार इसी के साथ हमारा पहला भाई oneblock के ऊपर दोस्त आ चुका है, जो कि एक पिग। एंड अभी फिलहाल गाइस यार वैसे ना मैं इस वाले पिग का नाम बिल्कुल भी नहीं रखने वाला हूँ, क्योंकि अगर मेरे को भूख लगेगी तो मैं इसी को काट के खाएगा।
अबे साले।
I think भाई मेरे को ना कुछ वुड के टूल्स को क्राफ्ट कर लेना चाहिए, क्योंकि I don't know भाई मेरे को यहाँ से कोबलस्टोन कब मिलने वाला है। एंड ये जो है बेटर रहने वाला है भाई माइनिंग करने के लिए यार। ऑलराइट गाइस यार अभी फिलहाल ना मेरे को एक वाटर बकेट मिल चुका है, तो एक काम करते हैं, सबसे पहले ना नीचे जाके हमारा जो मैजिकल ब्लॉक है उसके नीचे एक ब्लॉक लगा के आता हूँ, जिससे कि हमारे जो सैंड जैसे एंड ग्रेवल जैसे ब्लॉक होते हैं जो कि ग्रेविटी का उल्लंघन नहीं करते हैं, उनको भी हम कलेक्ट कर पाए। वाह भाई मैं क्या ही मस्त तरीके से ना एक्सप्लेन करता हूँ, मेरे को तो भाई प्रोफेसर बनना चाहिए।
तुमसे ना हो पाएगा।
ऑलराइट गाइस यार तो I think हमारा जो पहला फेस है ना वो खत्म हो चुका है। तो एक काम करते हैं, अभी फिलहाल मेरे पास जितने भी वुड बचे हुए ना वो सारे वुड की मदद से मैं बना लेता हूँ बहुत सारी स्लैब। एंड ये स्लैब की मदद से ना भाई हम लोग हमारे बेस को एक्सपेंड करने वाले हैं। मैं बॉटम स्लैब का इसीलिए यूज कर रहा हूँ क्योंकि यहाँ पर भाई क्रीपर वगैरह जैसे भाई मॉब स्पॉन नहीं हो गए, जो कि काफी ज्यादा अच्छी बात है भाई हमारे लिए। इससे हमारे जो मरने के चांसेस हो गए ना वो बहुत ही ज्यादा कम हो जाएंगे। तो अभी फिलहाल जल्दी से हमारे बेस को एक्सपेंड कर लेता हूँ। और गाइस यार इसी तरीके से मैंने अपने पहले दिन को स्पेंड किया। जब मेरे पास सारे स्लैब्स खत्म हो गए मैं वापस से माइनिंग करने के लिए गया एंड इसी तरीके से माइनिंग करी एंड उससे स्लैब बनाई और अपने बेस को एक्सपेंड करा। इस दौरान मेरे को काफी सारे नए दोस्त भी मिले थे, जैसे कि मेरे को एक पिग और मिला था, इसके अलावा सिप्स मिली थी, इसके अलावा मेरे को काउ मिली थी एंड सबसे जरूरी चिकन लेग पीस भी मिला था भाई। <laughs> ऑलराइट गाइस यार तो oneblock को माइनिंग करते करते ऑलमोस्ट एक दिन स्पेंड होने को आया है एंड मेरे पास काफी सारे भाई एनिमल्स भी इकट्ठा हो चुके हैं, तो उनको भाई रखने के लिए एंड उनकी ब्रीडिंग करवाने के लिए मैं एक अलग सी भाई सेपरेट जगह बना रहा हूँ। ये इसीलिए भाई क्योंकि अगर माइनिंग के दौरान वहां पर एक भी क्रीपर स्पॉन हो जाता है ना भाई, फिर तो यहाँ पर मीम लगाने की जरूरत है भाई, मीम तो लगाते हैं यहाँ पर, पैसे किस बात के लेते हो भाई एडिटिंग करने के। वैसे एक सेकंड, एडिटिंग तो मैं खुद ही करता हूँ ना।
कुछ भी।
हाँ भाई यार बस यही दिन देखना बचा था यार, मेरे पास ओक की स्लैब खत्म हो गई भाई। तो अभी चलते हैं जल्दी से एंड जाके वापस से oneblock को भाई माइन करते हैं एंड ओक के लॉक्स को इकट्ठा करते हैं भाई। ओके तो गाइस यार अभी फिलहाल ये काम होता है यहाँ पर कंप्लीट। एंड इसके बीच में ना गाइस यार मेरे को कुछ इस तरीके से यहाँ पर डर्ट के ब्लॉक लगाने हैं जहाँ पर भाई हमारे एनिमल्स आकर रहने वाले भाई। एंड पता नहीं मेरे को क्यों ऐसा लग रहा है कि मेरे पास जितने डर्ट के ब्लॉक है ना वो कम पड़ने वाले हैं भाई।
A few minutes later.
जैसा कि मैंने आप सभी लोगों को भाई बताया था, मेरे को लगा ही था कि डर्ट के ब्लॉक खत्म हो जाएंगे, बट यार टेंशन की कोई बात नहीं है, ये मेरे को आसानी से भाई मिल जाएगा हमारे oneblock के अंदर से। एंड खुशी की बात यह है कि अभी फिलहाल यहाँ पर आ चुके हैं स्टोन, तो इसका मतलब ये था कि मैं अपने लिए स्टोन के टूल्स को भाई क्राफ्ट कर सकता हूँ। एंड उसकी मदद से जो हमारी माइनिंग की स्पीड होगी वो भाई बहुत ही ज्यादा तेज हो जाएगी, मतलब यह वुड से तो तेज हो जाएगी ना यार। स्टोन के टूल्स को बनाने के बाद मैंने पूरे दिन तक भाई जो है सिर्फ और सिर्फ माइन किया हमारे मैजिकल ब्लॉक को, इस आशा के अंदर कि मेरे को भाई वहां से 20-25 गिन करके डर्ट के ब्लॉक मिल जाए एंड मैं अपने एनिमल के फार्म को पूरी तरीके से कंप्लीट कर दूं। लेकिन भाई मेरे को बड़ी आसानी से नहीं मिल रहे थे यार, क्योंकि फेस चल रहा था केव का, एंड केव के फेस के अंदर भाई डर्ट के ब्लॉक का मिलना थोड़ा सा भाई मुश्किल ही होता है। लेकिन जैसे तैसे करते करते यार मैंने इस वाले काम को कंप्लीट किया यार। इस दौरान गाइस यार मैंने दो बहुत ही इंपॉर्टेंट काम को कंप्लीट किए थे। पहला ये कि आ, ये चिकन को मारने वाला नहीं भाई, ये oneblock के आसपास जो मैंने वॉल लगाई है ना, ये वाला काम भाई। इसका फायदा ये है कि अगर यहाँ पर कोई भी क्रीपर स्पॉन होता है ना भाई तो वो बाहर नहीं निकल पाएगा एंड बेफुजूल के अंदर हमारे बेस को एंड हमको डैमेज नहीं कर पाएगा। इसका लाइव एग्जाम्पल आप सभी लोग यहाँ पर देख ही सकते हो भाई। यहाँ पर एक क्रीपर स्पॉन हुआ एंड वो क्रीपर को मैंने बड़ी आसानी से भाई किल भी कर दिया, जो कि काफी ज्यादा ईजी था भाई। एंड इसके अलावा गाइस मैंने यहाँ पर कुछ सीड्स को भी प्लांट कर दिया था। इसका फायदा ये था कि ये हमें देने वाला था वीट, जिसकी मदद से मैं अपने एनिमल्स की ब्रीडिंग करवा पाऊंगा। माइनिंग करते करते ना बीच में एक वुल्फ भी स्पॉन हुआ था, लेकिन उसको भाई मैं टेम नहीं कर सकता था क्योंकि मेरे पास यार बोन नहीं थी। एंड उसके बाद यार एक फ्रोजन वाला स्केलेटन स्पॉन हुआ एंड उस स्केलेटन ने भाई मेरे बेचारे वुल्फ को मार दिया भाई। अगर मेरे पास बोन होते ना तो मैं इसको बचा लेता भाई। इसके बाद गाइस यार एक गोल्ड का और आया था, तो उसको माइनिंग करने के लिए मेरे को आयरन का पिकेक्स चाहिए था। तो इसके लिए भाई मैंने एक आयरन का पिकेक्स बनाया, क्योंकि पिछले वाले फेज के अंदर भाई मेरे को बहुत सारा आयरन भी मिल चुका था। एंड इसके बाद यार मैंने वो गोल्ड के और को माइन कर लिया। और इसी के साथ ये रहा एक पट्ट से हेडशॉट भाई। आज के बाद छलांग मारने से पहले हजार बार सोचेगा यार। ऑलराइट गाइस यार तो अभी फिलहाल मेरे को एक पोलर बियर भी मिल चुका है। तो इस पोलर बियर को सबसे पहले भाई बाहर निकाल देते हैं, क्योंकि अगर यहाँ पर कोई दूसरा मॉब स्पॉन होगा ना तो भाई बेफुजूल के अंदर ये मारा जाएगा। एंड टेंशन मत लेना भाई, 20 मिलियन होने से पहले पहले मैं ये पोलर बियर का हाउस बना दूंगा। <laughs> मजाक कर रहा हूँ भाई, कोई सीरियसली मत लेना यार। बाय the way guys यार अभी फिलहाल ना मेरे पास यार आयरन के इंगट इनफ क्वांटिटी के अंदर इकट्ठा हो चुके हैं। तो एक काम करते हैं अपने लिए ना एक पूरा का पूरा आयरन का मैं भाई सेट बना लेता हूँ। तो ये मैंने बना ली चेस्ट प्लेट एंड ये बना ली लेगिंग्स और इसी के साथ ये हो गया हमारा हेलमेट एंड ये लास्ट में बना लेते हैं भाई हमारे लिए बूट। तो ये बन चुका है हमारा एक पूरा का पूरा आयरन का सेट। तो अभी फिलहाल इसको पहन भी लेता हूँ भाई। एंड अभी जो है कोई भी मॉब हमको भाई आसानी से मार नहीं सकता भाई, तो ये हमारे लिए काफी ज्यादा अच्छी बात है भाई।
अच्छा।
और गाइस यार इसके बाद जो है माइनिंग करते करते मेरे को एक भाई चैट के अंदर मैसेज आया, वो था भाई मॉन्स्टर पार्टी का। एंड इसका मतलब ये था कि भाई यहाँ पर स्पॉन होने वाले हैं काफी सारे भाई मॉब्स। एंड गाइस यार जैसा कि आप सभी लोग देख ही सकते हो कि यहाँ पर काफी सारे ज़ॉम्बीज भाई स्पॉन हो चुके थे, लेकिन I don't know भाई वो ज़ॉम्बीज मेरे को मान नहीं रहे थे। एंड मेरे को लगता है भाई यहाँ पर एक वुल्फ भी था ना, इसीलिए यहाँ पर थोड़ा सा भाई मामला गड़बड़ा गया। एंड मैंने जो है भूल से भाई एक वुल्फ के ऊपर जो है अटैक भी कर दिया और मेरे को इस वाले वुल्फ को भाई टेम करना था। और पीछे देखो भाई वो ज़ॉम्बी भी फजूल के अंदर नीचे गिर गया भाई। लेकिन गाइस यार मेरे को काफी ज्यादा बुरा लग रहा है अभी फिलहाल। गाइस यार मेरे को इस वाले वुल्फ को भी भाई मारना पड़ेगा यार, मेरे को भाई इसको भी टेम करना था। मारो मारो भाई, दो स्केलेटन स्पॉन हो चुके हैं भाई, एक दूसरे को मारो जब तक मारना भाई जब तक सामने वाला बंदा मर नहीं जाता। और वैसे एक सेकंड, स्केलेटन तो पहले से मारा हुआ होता है ना भाई।
कट कर देना प्लीज।
ऑलराइट गाइस यार तो अभी फिलहाल एनिमल के फार्म के अंदर ये फेंस लगाने के बाद हमारा एनिमल का फार्म पूरी तरीके से बनकर रेडी हो जाएगा भाई। इनके रहने के लिए एक छोटी सी मैंने स्पेस बना दी है। इसके बाद जो है मैंने अपने लिए कुछ टूल्स को और क्राफ्ट कर लिया था। मेरे पास जो है आयरन की पिकेक्स तो थी एंड इसके अलावा मैंने अपने लिए आयरन की एक्स एंड आयरन की शॉवेल भी क्राफ्ट कर ली थी। अभी हमारे पास यार आयरन की काफी ज्यादा कमी है, इसलिए मैं आयरन के स्वॉर्ड को क्राफ्ट नहीं कर पाया था। और गाइस यार अभी तक की प्रोसेस आप सभी लोग ये वाले टाइम लैप्स के अंदर देख ही सकते हो। ये वाले दो दिनों के अंदर मैंने ज्यादा तो चीजें नहीं करी थी। अपने एनिमल्स के फार्म को मैंने पूरी तरीके से कंप्लीट किया था एंड इसके अलावा मैंने कुछ सैपलिंग्स को जो है प्लांट किया था जो कि ग्रो हो चुके थे, जिससे कि हमको काफी सारा वुड मिलने वाला था। एंड इसके अलावा मैंने काफी सारे जो है ब्लॉक्स को कलेक्ट किया था जो कि हम फ्यूचर के अंदर यूज में लेने वाले हैं। अगले दिन गाइस यार जब मैं माइनिंग कर रहा था तब बीच में मेरे को एक और वुल्फ मिला था। इसके पहले जो दो वुल्फ मेरे को मिले थे यार वो बेचारे मर चुके थे, लेकिन ये तीसरे वाले वुल्फ को गाइस यार मैंने टेम कर लिया था। एंड इस टाइम भाई मैं काफी ज्यादा खुश था क्योंकि हमारे पास एक अच्छा सा दोस्त आ चुका है जो कि oneblock के ऊपर हमारा साथ देने वाला था। कुछ दिन पहले जो मैंने सीड्स को प्लांट किया था वो भी ग्रो होकर के वीट बन चुकी थी, तो उसको मैंने कलेक्ट किया एंड इसके बाद जो है वापस से मैंने सीड्स को प्लांट कर दिया। अभी फिलहाल हमारे पास सीड्स की क्वांटिटी काफी ज्यादा कम है, इसीलिए मेरे को जितनी ज्यादा हो सके उतनी ज्यादा सीड्स को कलेक्ट करना था। तो गाइस यार अभी फिलहाल जो है oneblock की माइनिंग करते करते मैं पहुंच चुका हूँ ओशन बायोम वाले फेस के अंदर एंड यहाँ से हमको काफी सारी बढ़िया बढ़िया चीजें मिलने वाली है। सच बताऊं तो इसमें से मेरी सबसे फेवरेट चीज है भाई सी लैंटर्न, मेरे को वो सबसे ज्यादा अच्छी लगती है भाई। तो गाइस यार इसी तरीके से जो है मैंने ये वाला दिन पूरा का पूरा oneblock के माइनिंग करने के अंदर ही गुजार दिया, क्योंकि मेरे पास ज्यादा करने के लिए कुछ था नहीं भाई। मेरे को जस्ट यहाँ पर सीड्स को प्लांट करना था एंड उनकी क्वांटिटी को बढ़ाना था एंड इसके अलावा जितने भी ब्लॉक्स मेरे को मिल रहे थे वो सारे के सारे ब्लॉक्स को मेरे को कलेक्ट करना था। तो बस यार यहाँ पर अभी फिलहाल ज्यादा कुछ तो काम है नहीं। तो गाइस यार अभी तक जो है हमारे पास सीड्स की क्वांटिटी काफी ज्यादा इकट्ठा हो चुकी थी एंड अभी फिलहाल मेरे को अपने सीड्स के फार्म के लिए एक अलग सी जगह बनानी थी एंड उसको बनाने के लिए गाइस यार मैं यूज करने वाला था स्टोन के ब्रिक्स का एंड इसके लिए मेरे को जो है कोबल स्टोन को मेल्ट करना पड़ेगा। तो यार अभी फिलहाल उसी के लिए जो है मैंने कुछ फर्नेसेस को क्राफ्ट कर लिया है एंड मेरे पास जितने भी कोबल स्टोन थे वो सारे के सारे कोबल स्टोन को अब मैं मेल्ट करने वाला हूँ। इसके अलावा मेरे को थोड़ी सी और ज्यादा सीड्स की भी जरूरत पड़ने वाली है, तो इसमें टेंशन की कोई बात नहीं है भाई। जस्ट मेरे को सीड्स के ऊपर डालना है यहाँ पर बोन मेल, जिसकी मदद से ये जल्दी जल्दी ग्रो होगा एंड हमको काफी सारी सीड्स इससे मिल जाएगी। सभी मटेरियल्स को इकट्ठा करने के बाद गाइस यार अभी फिलहाल टाइम था अपने वीट के फार्म को बनाने का। एंड उसको बनाने के लिए सबसे पहले तो यार मैंने एक जगह को डिसाइड किया एंड उसकी बाउंड्री को अभी फिलहाल मैं बना रहा था, जिससे कि मेरे को अंदाजा रहे कि मैं अपने वीट के फार्म को कितना ज्यादा बड़ा बनाने वाला हूँ एंड उसका एरिया कितना ज्यादा बड़ा होने वाला है। स्टोन ब्रिक्स को ना गाइस यार मैं कुछ इस तरीके से यहाँ पर लगाने वाला हूँ। ये देखने के अंदर भाई काफी ज्यादा बढ़िया लगने वाला है जब हमारा फार्म पूरी तरीके से बनकर रेडी हो जाएगा। ऑलराइट गाइस यार तो अभी फिलहाल यहाँ पर मैं लगाने वाला हूँ थोड़े से डर्ट के ब्लॉक, जहाँ पर भाई हम खेती वगैरह करने वाले भाई। और इसके अलावा गाइस यार यहाँ पर लगा देते हैं थोड़ी सी स्प्रूस वुड की फेंस, जो कि देखने में काफी ज्यादा बढ़िया लगने वाली है। एंड that's it भाई, हमारा फार्म ऑलमोस्ट जो है 80% तक जो है कंप्लीट हो चुका है। तो गाइस यार अभी फिलहाल जो है अनलिमिटेड वाटर सोर्स को बनाने के लिए हमारे पास आइस भी है एंड इसके अलावा एक वाटर बकेट भी है। मैं एक ही वाटर बकेट से आप सभी लोगों को अनलिमिटेड वाटर सोर्स बनाना बताता हूँ भाई। मेरे को वाटर बकेट को डालना है ये वाले ब्लॉक के ऊपर एंड इसके सामने वाले ब्लॉक के ऊपर हमको दो बोन मिल मारनी है एंड खत्म भाई, हमारे पास जो है अनलिमिटेड वाटर सोर्स आ चुका है। अगर ये हमारे पास बोन मिल ना भी होना भाई तो भी हम आइस की मदद से जो है अनलिमिटेड वाटर सोर्स बना सकते हैं। तो गाइस यार इसके बाद जो है मैंने होए की मदद से यहाँ पर काफी सारे सीड्स को प्लांट किया। अभी फिलहाल हमारे पास ज्यादा तो सीड्स की क्वांटिटी नहीं थी क्योंकि यार ये स्टार्टिंग के दिन चल रहे भाई एंड oneblock के अंदर सीड्स को ढूंढना भी थोड़ा सा मुश्किल ही होता है, लेकिन जितनी थी उतनी मैंने प्लांट कर दी थी। एंड जैसे जैसे भाई ये ग्रो होती जाएगी वैसे वैसे हमको ज्यादा से ज्यादा सीड्स मिलती जाएगी एंड मैं अपने फार्म के अंदर इनको प्लांट करता जाऊंगा। इसके बाद गाइस यार मेरे जितने भी ट्रीज ग्रो हो चुके थे वो सारे के सारे ट्रीज को मैंने कट कर दिया क्योंकि अभी फिलहाल मेरे को वुड की काफी ज्यादा जरूरत पड़ने वाली है। और गाइस यार अभी फिलहाल ये वाले सीन को देखो भाई, यहाँ पर एक फॉक्स जो है स्पॉन हो चुका है एंड वो भाई यहाँ पर पोलर बियर के हाथों अभी फिलहाल तो भाई मेरे ख्याल से तो मरने ही वाला है, बचने की काफी ज्यादा कोशिश कर रहा है भाई, लेकिन मेरे को नहीं लगता कि ये बचने वाला है, यहाँ से बचना इम्पॉसिबल है भाई। एंड मैंने जैसा कि बोला था भाई पोलर बियर ने इसको मार दिया भाई। वैसे अगर ये ना मारते ना तो ये मेरे चिकन्स वगैरह को भाई मार देता, तो अच्छा काम करा यार पोलर बियर्स ने। इसी तरीके से oneblock को भाई मैंने एक और दिन को सर्वाइव कर दिया था। इस दिन वैसे ज्यादा तो कुछ दिखाने लायक था नहीं क्योंकि मैंने सिर्फ और सिर्फ यार oneblock को ही माइन किया था एंड मैंने काफी सारे ब्लॉक्स को भी इकट्ठा कर लिए थे। मैं बेसिकली यार अपनी सीड्स का उगने का वेट कर रहा था, वो जैसे ही उग जाती यार मैं उसको वापस से रिप्लांट करने वाला था। लेकिन इस दिन भाई जो सबसे ज्यादा फनी इंसिडेंट था ना भाई वो वही वाला था जहां पर पोलर बियर्स ने भाई फॉक्स को मारा था। कतई देख करके भाई मजा आ गया था यार। और गाइस यार अभी फिलहाल मैं अपने बेस के अंदर तीसरे प्लेटफॉर्म को बिल्ड कर रहा हूँ। ये वाले प्लेटफॉर्म के ऊपर मैं सैपलिंग्स को ग्रो करने वाला हूँ वुड को कलेक्ट करने के लिए। इसका एरिया मैं ऑलरेडी डिसाइड कर चुका हूँ भाई एंड वहां पर मैं ओक की स्लैब भी लगा चुका हूँ। बस अभी फिलहाल इसके आउटर लेयर के अंदर मेरे को लगानी है बीच वुड की स्लैब, जो कि देखने में काफी ज्यादा बढ़िया लगती है भाई। एंड इसी तरीके से ये वाला काम भी होता है यहाँ पर कंप्लीट। और अभी फिलहाल जस्ट मेरे को इसके अंदर की तरफ भाई डर्ट को फिल करना है, लेकिन मेरे को नहीं लगता कि मेरे पास इतनी ज्यादा भाई डर्ट अवेलेबल है यार। तो गाइस यार इसी के साथ हमारे पास डर्ट के ब्लॉक तो भाई खत्म हो चुके हैं। ये वाले ग्रास के ब्लॉक को मैं यहाँ पर लगा देता हूँ जिससे कि इसके आसपास की जगह के अंदर भाई ग्रास उग जाएगी। एंड I think भाई जो हमारी वीट है वो भी पूरी की पूरी भाई उग चुकी है। कल सुबह भाई मैं इसको हार्वेस्ट कर दूंगा।
तो गाइस यार इसके बाद जो है मैंने डर्ट के ब्लॉक को इकट्ठा करने के लिए oneblock को माइन करते करते पूरी की पूरी रात गुजार दी, लेकिन फिर भी यार इसके बावजूद भी मेरे को एक स्टेक भर के भी भाई डर्ट का ब्लॉक ना मिल पाया भाई। मतलब देख रहे हो भाई 10 मिनट माइन करने के बाद भी एक स्टेक डर्ट का ब्लॉक ना मिला भाई, तो और क्या ही मिलेगा। अगले दिन गाइस यार जब मैं oneblock को माइन कर रहा था तब बीच में जो है मेरे को एक डायमंड का और मिला भाई, एंड ये देख करके तो मैं काफी ज्यादा खुश था। तो अभी फिलहाल गाइस यार इसको जल्दी से इकट्ठा कर लेते भाई। तो ये आ चुकी है हमारे पास डायमंड की अचीवमेंट, तो काफी ज्यादा बढ़िया बात है भाई ये। इसके बाद गाइस यार मेरे को जो है दो चार और डायमंड के और मिले थे, तो मैंने उनको भी भाई कलेक्ट किया। और गाइस यार इसके बाद मैं माइन कर ही रहा था कि बीच में जो है एक एल्डर गार्डियन स्पॉन हो गया भाई। मैंने जो उसका सामने शील्ड रख ली एंड इस आशा के अंदर कि मेरे को भाई डैमेज नहीं होगा, लेकिन भाई कतई दबा के डैमेज हुआ भाई। और मैं एकदम से भाई पीछे भागा, मैं लिटरली भाई दो हार्ट के ऊपर था HARDCORE मोड के अंदर। एंड खाने के लिए हमारे पास क्या था, सिर्फ और सिर्फ भाई ये तरबूज यार, इससे मैं और क्या ही कर सकता हूँ। मैंने जो है भाई एरो ढूंढे, लेकिन मेरे पास एरो नहीं थे भाई, क्योंकि जितने भी एरो थे वो सारे के सारे एरोज भाई मैं यूज कर चुका था इससे पहले, जितने भी भाई गार्डियंस आए थे उनके ऊपर एंड जितने भी मॉब्स आए थे उनके ऊपर। तो इसको मारने के लिए यार मेरे को थोड़ी सी स्ट्रेटेजी लगानी पड़ेगी। एंड यार ये देखो भाई बेफालतू के अंदर मेरे को इफेक्ट देके चली गई भाई, अब मैं कोई चीज को तोड़ भी नहीं सकता। खैर गाइस यार ये अच्छी बात है कि कम से कम मैं अपनी चेस्ट को तो खोल ही सकता हूँ। चेस्ट के अंदर से मैंने फेदर, फ्लिंट एंड इसके अलावा जो स्टिक्स को कलेक्ट किया एंड वो तीनों चीजों को कंबाइन करने के बाद मैंने बना लिए थे एरो। एंड अभी फिलहाल टाइम है भाई एल्डर गार्डियन को मारने का भाई, अब ये मेरा कुछ भी नहीं बिगाड़ सकता। ओके तो bye bye elder guardian. And इसको मार करके तो ना भाई कतई सेटिस्फैक्शन आ गया भाई। और अभी तक यार इसका इफेक्ट मेरे ऊपर चालू है भाई, तो इसके लिए भाई मेरे को सबसे पहले मिल्क तो पीना पड़ेगा, तो उसके लिए मेरे को बकेट चाहिए एंड ये रहा बकेट। और अभी फिलहाल जो है काउ के अंदर से मिल्क लेते हैं एंड इस वाले मिल्क को पी लेते हैं और ये वाला इफेक्ट गया खत्म भाई। गाइस यार एल्डर गार्डियन के हमले से भाई अभी फिलहाल जस्ट मैं रिकवर हुआ ही था कि यहाँ पर भाई जो मॉन्स्टर पार्टी का साउंड आने लगा एंड जैसे ही आया भाई मैं पीछे भागा एंड भाई इन्होंने मेरे ऊपर सिर्फ और सिर्फ दो तीन अटैक करे एंड भाई मेरे को हाफ हार्ट के ऊपर पहुंचा दिया भाई। अगर एक और अटैक लग जाता ना तो भाई वहीं पे काम पच्चीस हो जाता। लेकिन भाई यहाँ पर आकर के जब मैंने अपनी हेल्थ को रिकवर करने लगा ना तब भाई वो अपने आप ही नीचे गिर गए। पता नहीं भाई कितने ज्यादा बुद्धू है भाई। खैर वो जो छोटा वाला एल्डर गार्डियन है ना, मतलब कि जो गार्डियन है वो अभी तक जिंदा था, तो उसको बाद में जाकर के भाई मैंने मारा। इसके बाद गाइस यार मैंने अपने एनिमल्स के फार्म को दो पार्ट के अंदर डिवाइड करा एंड इसके बाद जो है मैंने उनके थोड़ी बहुत ब्रीडिंग भी करवाई भाई, जिनसे कि उनकी भाई संख्या जल्दी से जल्दी बढ़े भाई एंड हमारे पास जो है एक अच्छा खासा फूड का सोर्स भी हो। खैर तो गाइस यार चलो तो फिर आज के वाले वीडियो के अंदर इतना ही। अगर आप सभी लोगों को ये वाला वीडियो पसंद आया है तो प्लीज यार जाकर के वीडियो को लाइक कर देना एंड अगर one block series के वीडियोस आप सभी लोग और देखना चाहते हो तो भाई कमेंट करो एंड चैनल को भी SUBSCRIBE कर देना भाई। बाकी मैं मिलता हूँ आपको इसकी नेक्स्ट वाले वीडियो के अंदर, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम एंड बाय।